किसान वीरो आज का हमारा टॉपिक रहेगा केसर की खेती को लेकर क्योंकि केसर की खेती करके किसान समानने किसान 10 एकड में 20 लाग तक कमा सकता है वो भी 4-5 महिने में और यहां पर बहुत ज़्यादा किसानों के साथ धोखा भी हो रहा है अमेरिकन केसर की खेती के लेकर इसमें किसानों से कहा जा रहा है कि मातर एक हेक्टेर से 25 से 30 लाग तक कमाई कर सकते हैं तो इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे आगे और इसकी सिछाई करना है कितना हमको कैसी मिट्टी चाहिए इसके परे में पूरी चर्चा करेंगे उससे पहले जो मारे नए किसानवीरो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले और पास मेरी घंटी भी जरूर किसान वीरों हम अभी केसर की खेती के बारे में step by step बात करेंगे कि इसकी कीमत क्या है पैदावारी क्या है कौन सी मिट्टी इसके रूप युक्त होती है और अमेरिकन क्या होता है और इससे हम कहां बेज सकते हैं उसके बारे हम पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे तो सबसे हमारा टॉपिक आता है केसर कीमत और पैदावारी तो दोस्तों केसर भारत में नहीं पूरी दुनिया की सबसे महंगी फसल में से एक है तो और यह इसकी फसल की ओधी मात्र तीन से चार महीने की होती है तो ऐसे में किसान अगर एक हेक्टेयर में अगर केसर की खेती करता है और धाई से तीन केजी सुखी केसर प्राप्ता करता है एक हेक्टेयर में और केसर की कीमत की बात करें तो डेर से तीन लाक रुपे भी मार्केट में भी कीमत है केसर की प्रती केजी तो यहां पर मुनाफा की बात करें तो मुनाफा आपको एक हेक्टेयर में आपका फसल एक हेक्टेयर में अब हमारा अगला पॉइंट आता है मिट्टी और जलबाईू इसके लिए क्लाइमेट कांसा होना चाहिए तो केसर के लिए उप्यूक्त मिट्टी उतनी ती जवुरत नहीं पड़ती लेकिन किसानों को अगर केथी करना है तो उसके लिए मिट्टी होना चाहिए को कि जल भरा होगा खेती में तो केसर सड़ने का डर रहता है मतलब सड़ जाता है फसल तो इसलिए आप जगात का चुनाव करें कि उसमें पानी का रुगने का साधन ना हो अब हमारा अगला पाइंट आता है भूमी की तैयारी स्वाइल प्रिप्रेशन कहा ज जोताई के समय आपको खार डालने के आवर सकता होती है जिसमें आप इस तरह से डाल सकते हैं 90 kg नाइटोजन तथा 60 kg फास्फोरास पोटास प्रती एक्टेर के हिसाब जोताई के समय ही डाल दे मतलब पहला जोताई हो उसके बाद सेकंड जोताई में आप ये खार डाल सकते आप बसे हैं उसके बाद ही रोपन करें अब हमारा अगला टॉपिक काता है रोपन का समय सर्था सं había रहें तो आपको इसको लगाना है तो सबसे अक्छा समय होता है क्योंकि समय तौब्स के करो लगा है तो फिर इसमें आप 7 cm का गट्ठा करके क्रोम्स की दूरी 10 cm में कि पौध्धा अच्छा फलता फूलता है और पौधे की दूरी निस्ठीत होने पर पराग भी अच्छा निकलता है तो नोग़ अगड़ा पांट आताल है के पिसार की खेती के लेकर इसकी सिचाई इसकी इरिगेशन की बात करते हैं तो समान ने हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं कि यह एक वर्सा अधारित खेती है और इसके इस फसल के लिए 10 cm वर्सा किया और सकता होती है उतनी ज़्यादा जवरत नहीं परती तो अगर आप सिचाई के लिए अच्छा है आपको सिचाई का उतना ध्यान रखना नहीं पड़ेगा और बीज बीच में अपने हिसाब से 15 या 20 दिन के अंतराल में आप 2 या 3 बार सिचाई जरूर करें जिससे खेत में नमी बने रहेगी और पादन में कोई फरक नहीं हो पड़ेगा अब हमारा अ निप्टारा करने के लिए हमको कुछ जानकारी हो तो हमको कुछ फरक नहीं पड़ता तो इसके खेती में अगर आप बीमारियों का निप्टारा करते हैं तो इसके लिए आप देशी उपाय भी अपना सकते हैं जैसे नीम के पत्ते हैं अखड़ा है धतूरे के पत्ते को पा कानी मिलता रहेगा तो फसल में उतना प्रभाव नहीं पड़ता और इस फसल में और अच्छे यह जान करी होती कि आर से दस डिग्री सेलसियस होता है तभी अच्छा होता है जिसे जम्मू का स्पीर में ज्यादा होता है तो इस तरह से इसका तापमान वहां अच्छा मेंटेन मिल जाता है तो ऐसे जगा में अच्छा होता है और ओला विष्ट्री कई एरिया में नुक्सान दे लेता है फसल को तो ओला विष्ट्री ना हो ऐसी जगा चुनाव करें अब आता है केसर की कटाई और इसके में होता है सुखाना इसको सुखा कर मेंचते हैं तो केसर का जैस तो इसमें फूलों से केसर को निकाल लिया जाता है और इसे कुछ अच्छे इसके पात्रा में रखिया जाता है जैसे कंटेनर हो गया कुछ में रख सकते हैं और इस तरह से फूरी फसल कर जाती ही तो इसमें और अच्छे सी इसको धूप में सुखाना पड़ता है उसके बाद इसको आप बजार में बेश सकते हैं तो उसके बाद आता है है कि हम बेचे कहां इसको तो इस तरह से पैदावार हो जाता है तो इसके आप पेक कर सकते हैं इसको पेक करके आप नजदी की मंडी में बेश सकते हैं जिससे अच्छा दाम होगा आपका केसर खराब भी नहीं होता पेक करते हैं तो उतना, उसके बाद और समस्या आती है कि हम और कहाँ-कहाँ बेश सकते हैं, तो इसमें आप уверwed मन्डी में जा कर बेश सकते हैं, या फिर कई-कई जगा इसको online भी खरीदी होती है, तो इस तरह से इसको online भी आप बेश सकते हैं केसर हो अब हमारा अगला topic आता है American केसर की खेती तो दोस्तों अभी हाल ही में चल रहा है कि American केसर की खेती करके आप 25 लाग तक कमा सकते हो भी मातर एक हेक्टेर में लेकिन यह सरा सर थोड़ा किसानों के साथ नाइसाफी भी हो रहा है कुछ किसान इसमें फास रहें क्योंकि अगर समान अगर किसान लगाना चाहता है तो इसके बीज का कीमात इतना ज़्यादा है कि आप पूछ नहीं सकते पच्चीस हजार से नव्य हजार तक इसका प्रती केजी की हिसापसी इसका बीज मार्केप में उपलब्ध मिलता है तो यहां पर किसको अमेरिकन केसर खेती बोर रहा है अमेरिकन केसर किसको बता रहें उसको हम जानते है कि किसको बोला जारा तो इसका एक पौधा आता है जिसका विज्ञानिक नाम है कैथेमस टिक्टेरियस करके एक फसल आता है जिसके बीजों में सफोला तेल बनता है उस के किसानों को इस जाल में प्थसाया तो आपको जानकारी से हैं उसी लगी कैसी जडिए कि में ज़रूर बताएं और आपको ब्लॉक पत्डडने हैं आपको अच्छे से और पर जान करें लेने तो आप हमारे वेबसाइट फार्मदुनिया.com पर जा कर देख सकते हैं मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं तब तक के लिए जैहिन